हेलो एवरीवन, तो स्वागत है आप सभी का Doubtnut लाइव में। और आज है बच्चों हमारी मास्टर क्लास और मास्टर क्लास के साथ है हमारा Mega Quiz. आपको एक बात पहले ही बता देती हूँ, Mega Quiz जो है वो आपके कॉन्टेस्ट का हिस्सा है। पांच क्विज होंगे इसके अंदर और पांच क्विज में होंगे पांच पांच क्वेश्चंस, मतलब टोटल 25 क्वेश्चंस। 25 क्वेश्चंस, सोचो कितने सारे पॉइंट्स आप कमा सकते हो और अपनी रैंक जो है वो एकदम से ऊपर ले जा सकते हो। ठीक है, तो भाई <clears throat> मैंने आपको बता दिया पांच क्विज होंगे, टोटल 25 क्वेश्चंस होंगे और ये क्विज जो है वो हिस्सा है आपके कॉन्टेक्स्ट, कॉन्टेस्ट का भी। तो रिवीजन करेंगे थोड़ा थोड़ा, रिवीजन करते करते बीच बीच में क्विज खेलेंगे। ठीक है, एक एक टॉपिक बताऊंगी, जैसे past tense का पूरा रिवीजन है, जैसे हमने प्रेजेंट टेंस का किया था। तो past tense में हमने पढ़ा क्या था? Past tense होता कौन सा वाला काल है, कोई आइडिया है कौन सा काल होता है? तो भूतकाल जो है वो होता है past tense. कौन सा past tense होता है? भूतकाल। अब इसमें भी बेटा चार होते हैं, चार होते हैं कि नहीं होते हैं? कौन कौन से? पास्ट सिंपल, या फिर हम कह सकते हैं कि इंडेफिनिट, पास्ट कॉन्टिन्यूअस, राइट, उसके बाद पास्ट परफेक्ट एंड उसके बाद पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। ये चारों हमने पढ़ लिए थे पिछली दो क्लासेस में। ठीक है, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला। इसकी पहचान कैसे थी? इंडेफिनिट की पहचान कैसे थी? ता था, ते थे और ती थी, इससे ही पहचान कर रहे थे हम इंडेफिनिट की। ता था, ते थे, ती थी, मैं आया, मैं गया, या कोई भी ऐसा एक्शन जो पास्ट में ही शुरू हुआ और पास्ट में ही खत्म हो गया, वहां पर हम पहचान रहे थे कि भाई ये जो बात कर रखी है ये कर रखी है इंडेफिनिट टेंस के बारे में, पास्ट इंडेफिनिट टेंस के बारे में। जैसे प्रेजेंट इंडेफिनिट में क्या करते थे? ता है, ते है, ती है, same goes for past indefinite, ता था, ते थे, ती थी। ये समझ में आ गया। फॉर्मूला क्या था अगर किसी को याद हो तो? सब्जेक्ट प्लस वर्ब की सेकंड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। सकारात्मक वाक्य बनाने का तो सीधा सीधा फॉर्मूला था, सब्जेक्ट लिखो, वर्ब की सेकंड फॉर्म लिखो, ऑब्जेक्ट लिख दो। अब अगर आपको बनाना है इंटेरोगेटिव सेंटेंस, तो इंटेरोगेटिव सेंटेंस में क्या करोगे? इंटेरोगेटिव सेंटेंस में या फिर आप कहो कि नेगेटिव सेंटेंस बनाना है, ठीक है, या आप कहो कि इंटेरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस बनाना है, तो कैसे बना रहे थे? फॉर्मूलाज क्या थे इनके? नेगेटिव सेंटेंस बनाने के लिए subject plus did not कौन सा हेल्पिंग वर्ब लगेगा? डिड नॉट प्लस वर्ब की first form plus object. Second form केवल सिंपल में लगेगी। अगर आप परफेक्ट का बनाओ, इसका नेगेटिव बनाओगे तो नेगेटिव के अंदर आप डिड के साथ नॉट लगाओगे और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाओगे नकारात्मक वाक्यों के साथ। उसके बाद अगर हम बात करें किस चीज की, अगर जैसे यहाँ लिखा है राम स्टडीड, ये तो हो गया हमारा सकारात्मक वाक्य, हो गया कि नहीं हो गया? अगर अब हमें इसका नकारात्मक बात करनी है तो राम डिड नॉट स्टडी, यही बनेगा। कितना आसान था, सब्जेक्ट डिड नॉट ऑब्जेक्ट। उसके बाद, उसके बाद अगर आपको इसी का क्या बनाना है, इंटेरोगेटिव बनाना है, तो आप क्या लिखोगे? डिड उठाकर पहले लगा दोगे। हम क्या करते हैं, सब्जेक्ट से पहले हेल्पिंग वर्ब लगा देते हैं, लगा देते हैं या नहीं लगा देते हैं? तो सब्जेक्ट से पहले जैसे ही हमने हेल्पिंग वर्ब लगाया तो डिड उठाकर हमने पहले रख दिया, देन हमने लिखा राम एंड देन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म स्टडी, ठीक है। सो हेल्पिंग वर्ब, सब्जेक्ट और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। यहाँ पर क्या था? Subject, did not, helping verb and then verb की फर्स्ट फॉर्म। इसके बाद अगर कोई ऑब्जेक्ट है तो आप लगा सकते हो। अब देखो राम डिड राम स्टडी। अब अगर आपको इसी का इंटेरोगेटिव नेगेटिव बनाना हो, प्रश्नवाचक नकारात्मक वाक्य बनाना हो, तो कुछ नहीं करना है, did Ram not study, helping verb पहले, subject, then not, then verb की फर्स्ट फॉर्म। डिड के साथ तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही लगेगी। बात हो गई हमारी किसकी, प्रेजेंट सिंपल टेंस की। अब मैंने इसमें क्या चीजें बताई थी कि कोई भी एक्शन जो पास्ट में शुरू हुआ और पास्ट में ही खत्म हो गया, उनके लिए हम पास्ट सिंपल शुरू करते हैं, पास्ट सिंपल यूज करते हैं। ता था, ते थे, ती थी, आया, गया, खाया, सोया, कुछ भी अगर वाक्य के अंत में आ रहा है। Series of actions completed in past, बहुत सारे एक्शंस एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक चीज हुई। जैसे एग्जाम्पल था I finished work, walked to the beach and found a nice place to swim. मैंने काम खत्म किया, मैं बीच तक गया चलकर, एंड फाउंड, और मुझे मिली एक अच्छी जगह किस चीज के लिए, तैरने के लिए। तो सारे एक्शंस आप देखोगे तीनों चीज पास्ट में खत्म हो चुकी है, हो चुकी है कि नहीं हो चुकी है? इसीलिए ये क्या हो गया, ये भी पास्ट इंडेफिनिट हो गया। और आप देखो सब में वर्ब की सेकंड फॉर्म लगाई हुई है।
लगी है कि नहीं लगी है? Right right? तीसरी चीज कैसे पहचानोगे? To express habits in the past. जब हम बोल देते हैं यूज्ड टू, कि पहले मैं फुटबॉल खेला करता था, ठीक है, पहले मैं झूठ बोला करता था, पहले मैं शाय हुआ करता था, इस तरीके की वाक्य पास्ट हैबिट्स के बारे में। जैसे when I was young I watched lots of television every day after school. मैं क्या करता था? मैं बहुत सारा टीवी स्कूल के बाद देखा करता था। आ गई ये बात समझ में पास्ट सिंपल की। अब कुछ क्वेश्चंस देख लें इस पे बेस्ड। चलो आ जाओ फिर। पहला क्वेश्चन है who blank space there, went, did went, did go या डिड। वर्ब की सेकंड फॉर्म लगती है और क्वेश्चन मार्क वाला सेंटेंस मतलब इंटेरोगेटिव सेंटेंस है, तो इंटेरोगेटिव सेंटेंस के लिए क्या यूज करोगे पास्ट सिंपल के अंदर? वहां कौन गया? Who blank space there. Next question, where blank space you born, where are, where have, where were, where did. जल्दी से सोचो क्या लगाओगे इसमें। Next question, my grandmother who died five years ago, मेरी दादी मां जो पांच साल पहले मर गई, blank space abroad, was never going, never went, has never been या नन ऑफ द अबव। हो चुका है, क्या लगाओगे? ध्यान दो, पास्ट में एक्शन हो चुका है, क्या लगाओगे? Next question, Lucy blank space her mother's watch, so she bought a new one. Lucy blank space her mother's watch, Lucy ने क्या कर दिया था अपनी मम्मी के घड़ी के साथ? So she bought a new one, इसीलिए वो नई लेकर आई। ब्रोक, क्रैश्ड, फॉरगॉट या नन ऑफ द अबव। तोड़ दी थी, चूर चूर कर दी थी, भूल गई थी या इनमें से कोई भी नहीं। Next question, we blank space at the library for three hours yesterday. हम क्या, अब हमने क्या किया लाइब्रेरी में तीन घंटों तक, for three hours yesterday. Learned, studied, reviewed या नन ऑफ द अबव।
लर्न कुछ सीखा, स्टडीड कुछ पढ़ाई की, रिव्यू किया या कुछ भी नहीं इनमें से। चलो बेटा, पहला क्विज तो हुआ और अब देखते हैं who blank space there, went there, did went, did go या did. Who went there, verb की सेकंड फॉर्म लगाएँगे अगर, वहाँ कौन गया, तो जब हमने हु लगा दिया है पहले ही तो हम डिड क्यों लगाएँगे, तो हम क्या लिखेंगे option number A, who went there. Go went gone में वर्ब की सेकंड फॉर्म हमने सीधी सीधी लगा दी क्योंकि ऑलरेडी हमारे पास हु था। Next question, who where blank space you born, where are you born, where have you born, where were you born या वेयर डिड यू बॉर्न। क्या आएगा इसमें, जल्दी से बताओ। अब हमें बताना है थ्रू द हेल्पिंग वर्ब की जो एक्शन है वो कब हुआ। सो ऑब्वियसली पास्ट में हुआ और इंटेरोगेटिव सेंटेंस है तो who, where did you born. My grandmother who died 5 years ago, मेरी जो दादी माँ थी जो 5 साल पहले मर गई, मतलब एक्शन जो है वो पास्ट में हो गया। वॉज नेवर गोइंग, अब आगे तो जा नहीं सकती है ना, वो खत्म हो चुकी है। नेवर वेंट, कभी भी नहीं गई। Has never been, has have तो प्रेजेंट में लगाते हैं, हैज बीन कब लगते हैं, से रहा था, से रही, से रहा है, से रही है, से रहे हैं, मतलब कोई भी एक्शन कॉन्टिन्यूएशन में चल रहा है, या none of the above. So obviously option number B, never, कभी भी नहीं, वेंट मतलब गई, वर्ब की third form go went gone वाली। आया समझ में? Next question, Lucy blank space her mother's watch, so she bought a new one. Lucy ने क्या कर दिया था अपनी मम्मी की वॉच? ऑब्वियसली तोड़ दी होगी, इसीलिए वो नई लेकर आई। सो ब्रेक की सेकंड फॉर्म क्या लिखोगे? ब्रोक लिख दो, सब्जेक्ट वर्ब की second form and then rest part of the sentence, her mother's watch, that is the object. Next question, we blank space at the library for 3 hours yesterday. हम लाइब्रेरी में, अब बोला कि हम कल लाइब्रेरी में कितनी देर तक पढ़े? 3 घंटे तक पढ़े। तो ऑब्वियसली स्टडीड, स्टडी का क्या लिखा? वर्ब का second form studied. So we studied at the library for 3 hours yesterday. चलो पास्ट सिंपल हमने देख लिया, अब बात करेंगे पास्ट कॉन्टिन्यूअस की। जल्दी जल्दी हमें करना पड़ेगा क्योंकि पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस के बारे में इसकी पहचान कैसे होती है, क्विज खेलने ना बहुत सारे, तो इसकी पहचान होती है से रहा था, से रही थी, नहीं सॉरी रहा था रही थी, से क्यों लिख रही हूं मैं, क्या बच्चों क्या लिख देती हूं मैं, रहा था, रहे थे, रही थी। इससे आप पहचान करोगे पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस की, मतलब जो काम है वो पास्ट में चल रहा था, जबकि वो बात बताएंगे ना तो वो काम उस समय पास्ट में चल रहा था। जैसे कि एग्जाम्पल्स, पहले इसका ये देखो rule, subject plus was were, helping verb क्या लगेगी, सारा खेल ही हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब की फॉर्म का है। Subject plus was were plus verb की फर्स्ट फॉर्म के साथ कॉन्टिन्यूअस टेंस है तो आईएनजी, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी प्लस ऑब्जेक्ट बन गया। इसी का अगर अपने को बनाना है इंटेरोगेटिव सेंटेंस तो क्या करोगे, वॉज वर को उठाकर पहले लगा दोगे सब्जेक्ट से, देन सब्जेक्ट लिखोगे, देन वर्ब की first form, then ING, then object. दिमाग में रखना इसको। इसका ही नेगेटिव बनाना है तो क्या करोगे, कुछ नहीं, वॉज वर है ना, नेगेटिव के लिए क्या करते हैं, सब्जेक्ट के बाद नॉट लगा दो, प्लस वर्ब की first form plus ING plus object. बताओ कोई दिक्कत यहां तक? बन गए ना सारे, बन गए कि नहीं बने? और नॉर्मल इसका नेगेटिव बनाना है तो subject plus was were plus not plus verb की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी प्लस ऑब्जेक्ट, सिंपल। रू वो देख लेते हैं, कुछ उदाहरण देख लेते हैं जिससे आपको समझ में आ जाएगा। जैसे he was drawing the old man out of the ditch, so he subject was, अब was लगता है सिंगुलर के साथ और आई के साथ, एंड वर लगता है प्लूरल के साथ, समझे? So he was drawing the old man out of the ditch, so he subject है और साथ ही साथ सिंगुलर है, तो was हेल्पिंग वर्ब लगेगा। हेल्पिंग वर्ब was लगा है और हमें पता है कि वो क्या कर रही थी, वो उस बूढ़े आदमी को उस गड्ढे से बाहर निकाल रही थी। तो वो चीज जब हम बता रहे हैं कि हम, मैंने बताया कि वो उस समय उस बूढ़े आदमी को गड्ढे से बाहर निकाल रही थी, मतलब पास्ट में वो एक्शन उस समय हो रहा था। हेल्पिंग वर्ब ड्रॉइंग, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी लिखा, and then object. ठीक है, He was writing an interesting story. So again subject, was were helping verb, verb की फर्स्ट फॉर्म के साथ ing, write के साथ ing, writing an interesting story. Object is an interesting story. Question वाला बनाना था तो was को उठाकर पहले लगा दिया। Was he living in this house? क्या वो इस घर में रह रही थी? क्या वो इस घर में रह रहा था? तो ये सिंगुलर है, सिंगुलर है तो यहाँ पर ये सब्जेक्ट, प्रश्नवाचक वाक्य बनाना था तो हमने उठाया और सब्जेक्ट से पहले was को लगा दिया। देन लिखी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी और बाद में ऑब्जेक्ट। क्वेश्चन मार्क लगाना नहीं भूलना है। समझ में आ गया पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस याद आ गया? चलो क्वेश्चंस करते हैं। पहला question, why blank space he having lunch at 4? अब हैविंग लिखा है तो मतलब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी लगाया है, तो ही लिखा है, सब्जेक्ट है, सिंगुलर है, तो was, were, does, none of the above क्या लिखोगे? जल्दी से सोचो और सोच के जवाब लगाओ, सबमिट करो अपना answer. Next question, was he not blank space his homework? Doing, was लिखा हुआ है तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी आएगा, डू, डन या नन ऑफ द अबव। सोचो और जवाब दो जल्दी। क्या वह अपना होमवर्क नहीं कर रहा था? Next, snow blank space lightly, suddenly a reindeer appear. Snow क्या हो रही थी? गिर रही थी, रही थी। Fell, was falling, is falling या none of the above. Next question, somebody threw a shoe at him blank space he was speaking. किसी ने उस पर जूता फेंका जब वो बोल रहा था। After he was sleeping, when he was sleeping, speaking, while he was speaking या नन ऑफ द अबव। तो उसके बोलने के दौरान ही वो फेंक रहा होगा ना कि somebody threw a shoe at him, जब वो वो काम कर रहा था, वो कंटिन्यू में था, तो इसके लिए क्या लगाओगे? आफ्टर, व्हेन, वाइल या नन ऑफ द अबव। चलो next question, they blank space TV when I arrived. वह वॉचिंग, वो क्या कर रहे थे? वो टीवी देख रहे थे जब मैं पहुँची। तो जब ये पहुँची तब वो लोग टीवी देख रहे थे, that is they blank space TV when I arrived, were watching, were watched, watched या none of the above.
चलो आ जाए, अब डिस्कस कर लें इसको, क्या क्या लिख के आए हो आपने, क्या गुल खिलाए देखती हूँ मैं अभी क्विज में, है ना। Why blank space he was having lunch at 4. Having दिख गया मतलब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ ING. Why blank space he was having lunch at 4 PM. 4 PM की बात पूछ रहा है, मतलब पास्ट की बात पूछ रहा है। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी मतलब वाज वर आएगा, सीधी सी बात है। ही लिखा है तो सब्जेक्ट है, सिंगुलर है, सिंगुलर के साथ was. Why was he having lunch at 4 PM? वो क्यों 4 बजे लंच कर रहा था? Was he not blank space his homework? क्या वो अपना होमवर्क नहीं कर रहा था? Was he not doing his homework? क्या वह अपना होमवर्क नहीं कर रहा था? Was है तो डूइंग ही आएगा ना भाई, ए ऑप्शन ही तो आएगा, क्योंकि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ हमें पता है कि आईएनजी लगाना है, हम और कुछ नहीं लगाएँगे, बिल्कुल नहीं लगाएँगे हम लोग। Next question, snow blank space lightly. अब वो बता रहा है पास्ट में वो चीज हो रही थी जब एकदम से रेनडियर सामने आया। सो, वो गिर रही थी, रही थी के लिए क्या लिखोगे? वॉज फॉलिंग। पास्ट का एक्शन बता रहे हो जो उस समय चल रहा था। So option number B correct option choice. Next is somebody threw a shoe at him, blank space he was speaking. किसी ने उस पर जूता फेंका जब वो बोल रहा था। So while he was speaking, उसकी बोलने के दौरान किसी ने उसके ऊपर जूता फेंका। They blank space TV when I arrived. वो क्या कर रहे थे? वो टीवी देख रहे थे जब मैं आई। तो दे है, दे मतलब प्लूरल। अब दे प्लूरल है तो वर लगा देंगे, लिख दो they were watching TV when I arrived. अब बात करते हैं पास्ट परफेक्ट टेंस की। क्या करते हो पास्ट परफेक्ट टेंस में? किसी को कोई आइडिया? क्या लगाते हो? कुछ भी नहीं है, सिंपल सा फंडा है। सब्जेक्ट लिखो, हेल्पिंग वर्ब कौन सी आएगी? हैड। और पहचानोगे कैसे? जल्दी से इसका जवाब तो पहले आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे कि पास्ट परफेक्ट टेंस को पहचानते कैसे हो आप लोग। आप लोगों का पहचानने का क्या तरीका है पास्ट परफेक्ट टेंस का?
कोई आइडिया? तो बेटा कुछ नहीं है, चुका था, चुके थे, चुकी थी, राइट? इन्हीं से आप क्या करते हो? पास्ट परफेक्ट टेंस को पहचानते हो। पहचानते हो कि नहीं पहचानते हो? जल्दी बताओ। She had met him before the party. वो पार्टी से पहले उससे मिल चुकी थी। वह पार्टी से पहले उससे मिल चुकी थी। She had met him before the party. इसी का ही अब इंटेरोगेटिव बनाओ। क्या वह पार्टी से पहले उससे मिल चुकी थी? Had she met him before the party. क्या किया हमने इसमें? हमारा हेल्पिंग वर्ब लगेगा हैड और लगेगी वर्ब की थर्ड फॉर्म। ये है दो इंपॉर्टेंट चीजें कि हैड और वर्ब की थर्ड फॉर्म लगेगी। अब अगर हमें इसका इंटेरोगेटिव बनाना है तो हैड को उठा के पहले लगाना होगा, तो वो हमने लगा दिया। सब्जेक्ट से पहले हमने हैड हेल्पिंग वर्ब लगा दिया, देन लिखी वर्ब की third form and then object. सही है? क्वेश्चन मार्क नहीं लगाया, बोल नहीं सकते हो मैम क्वेश्चन मार्क भूल गए, कैसे पागल हो आप। अब इसका ही अगर नेगेटिव बनाना है, she had met him before the party, वो उससे पार्टी से पहले ही मिल चुकी थी, वह उससे पार्टी से पहले नहीं मिली थी या नहीं मिली थी, नहीं मिल चुकी थी। नॉट लगा दो, कुछ नहीं करना। शी हैड, इसके साथ हेल्पिंग वर्ब के साथ क्या लगा देते हैं? नॉट लगा दिया, प्लस क्या लिखोगे? प्लस मत लिख देना वहां पे। She had not met him before the party, before the party. ये नकारात्मक वाक्य बना दिया हमने। आ गया समझ में? सवाल कर लेते हैं फिर। अगला क्विज खेलने के लिए तैयार? पहला question, Sarah thought she blank space to that zoo before. Sarah ने सोचा कि वो उस जू में पहले जा चुकी थी। Has been, had be, had been, none of the above.
Next question. He blank space us the item had been shipped. He told us, he say us, he asked us या नन ऑफ द अबव. उसने हमें बताया कि जो उसका हमारा आइटम है वो शिप कर दिया है, मतलब चढ़ा दिया है, कुरियर वुरियर कर दिया है। He blank space us the item had been shipped, shipped. ठीक है। Dad explained blank space his job due to stress. Dad ने क्या एक्सप्लेन किया? Why he quitted, that he had quit, that he had quit या none of the above. पापा ने हमें एक्सप्लेन किया कि किस कारण से उन्होंने जो है स्ट्रेस के कारण जॉब जो है वो अपनी छोड़ चुके थे। Next question, where blank space the security guard gone? Where blank space the security guard had gone? Security guard कहां जा चुका था? चलो, या कहां चला गया था? Nobody explained why the project had blank space on time. किसी ने भी ये एक्सप्लेन नहीं किया कि वो जो प्रोजेक्ट है वो टाइम पर कंप्लीट क्यों नहीं किया गया था। सोचो, चुका था, लिया था, दिया था, ये सब किसमें? परफेक्ट में। सो क्या लिखोगे? नेक्स्ट क्वेश्चन, हो गए पांच क्वेश्चन। चलो, Sarah thought she blank space to that zoo before. Sarah ने सोचा कि वो पहले इस जू में जा चुकी थी। सो जा चुकी थी, हैड बीन, ठीक है, had been to that zoo before. He blank space us the item had been shipped. उसने हमें क्या किया? उसने हमें बताया, पूछता तो नहीं हमसे, से भी नहीं। So he told me, verb की थर्ड फॉर्म हैड के साथ। Dad explained blank space his job due to stress. Dad ने क्या एक्सप्लेन किया कि क्यों उन्होंने अपनी जॉब छोड़ी। Why he quitted, that he had quit. तो यहां पर वाई नहीं लिखेंगे क्योंकि क्वेश्चन मार्क नहीं है, ठीक है। सो हम क्या लिखेंगे? That he had quit. Quit की थर्ड फॉर्म क्विट ही होती है, कि उन्होंने जॉब क्यों छोड़ी due to stress.
Where blank space the security guard gone, security guard कहाँ चला गया था? सो ऑब्वियसली यहाँ पे पूछ रहे हैं, वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी है, गो वेंट गॉन वाली, क्वेश्चन मार्क वाला सेंटेंस है तो हैड, चला गया था। Nobody explained why the project had, अब कंप्लीट के साथ क्या लिखोगे? किसी ने भी एक्सप्लेन नहीं किया कि प्रोजेक्ट जो है वो कंप्लीट क्यों नहीं हुआ। हैड नॉट कंप्लीट तो आ नहीं सकता क्योंकि कंप्लीट वर्ब की थर्ड फॉर्म नहीं है, तो इन तीनों में से आएगा। So obviously option number B, had not completed on time, option number B. Past perfect continuous tense की बात, और इसको पहचानेंगे हम, से रहा था, से रही थी, से रहे थे और से रहे थे से, इसी से पहचानोगे? बताओ जल्दी से। पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस, से रहा था, से रही थी, से रहे थे, इन्हीं से पहचान होती है। अब इसका फॉर्मूला किन किन बच्चों को याद है? पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस का फॉर्मूला किन किन बच्चों को याद है? जल्दी से बताओ मुझे। तो देखो कुछ भी नहीं है, subject plus had plus been plus verb की फर्स्ट फॉर्म के साथ ऑब्वियसली कॉन्टिन्यूअस टेंस है तो आईएनजी प्लस, अब एक बात बताओ, पहले सिंस या फॉर लिखोगे या पहले ऑब्जेक्ट लिखोगे? पहले सिंस या फॉर लिखोगे या पहले ऑब्जेक्ट लिखोगे? तो सोचो, ऑब्वियसली ऑब्जेक्ट लिखेंगे हम पहले, देन हम लिखेंगे सिंस फॉर। सिंस फॉर किस चीज के लिए? समय बताने के लिए। एग्जाम्पल देख लें। अब देखो यार, इसका ही अगर आपको क्या बनाना है, इंटेरोगेटिव बनाना है, तो आप क्या करोगे, हेल्पिंग वर्ब को उठाकर पहले लग दोगे। हैड उठाकर पहले रख दिया, then subject, then been, then verb की फर्स्ट फॉर्म के साथ ING, then object, then since and for, and then time, right? So अब हम कुछ एग्जांपल्स देखते हैं, उससे आपको समझ में आ ही जाएगा। इसमें हमें फिर नॉट ऐड करना होता है और कुछ नहीं होता है जब हम इसका नेगेटिव बनाते हैं। जब नेगेटिव बनाते हैं तो क्या करते हैं, हैड के बाद नॉट लगा देते हैं हेल्पिंग वर्ब के बाद, राइट? चलो, इसमें लास्ट में आता है क्वेश्चन मार्क। कोई एक सवाल या कोई एक हमें सेंटेंस बताओ।
तुम अपना पाठ सुबह से याद कर रहे थे, सुबह से याद कर रहे थे, से रहे थे। कब से याद कर रहे थे? सुबह से याद कर रहे थे। बनाओ इस सेंटेंस को, बनाओ, जल्दी बनाओ। You had been learning, याद करने को लर्न, लर्न के साथ आईएनजी, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी, कॉन्टिन्यूअस टेंस है। You had been learning your lesson, कब से? सुबह से। अब बताओ सिंस और फॉर का यूज क्या बताया था? सिंस होता है पॉइंट ऑफ टाइम के लिए और फॉर होता है ड्यूरेशन के लिए, जैसे कि for 2 hours, for 3 days, for 2 years. Duration जब हमें बताना होता है तो हम फॉर का यूज करते हैं और पॉइंट ऑफ टाइम बताना होता है तो सिंस का यूज करते हैं। So you had been learning your lesson, आगे क्या लिखोगे? सिंस मॉर्निंग, क्योंकि हमें पॉइंट ऑफ टाइम बताया है। सिंस मॉर्निंग। अब इसी का आप नेगेटिव बना के देख लो। अगर इसका नेगेटिव बनाना है तो you had not been learning your lesson since morning, right? अब इसका ही इंटेरोगेटिव बनाना है तो हैड को उठाकर पहले लगा दो सब्जेक्ट से। Had you been learning your lesson since morning, interrogative बन जाएगा। ठीक है, अब कुछ क्वेश्चंस करते हैं पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस के ऊपर फटाफट। चलो पहला question, our pool pump blank space running properly before the storm. हमारा जो पूल पंप था वो सही से काम कर रहा था स्टॉर्म से पहले तक, तो हमें समय बताया हुआ है। So our pool pump had not have running, had not been running, had not being running या नन ऑफ द अबव।
Next question, my sister's roommate was upset. मेरी बहन की जो रूममेट थी वो अपसेट थी। She blank space been waiting for an hour. क्यों? क्योंकि वो एक घंटे से हमारा वेट कर रही थी, तो से रही थी, एक घंटे से वेट कर रही थी। तो क्या होगा? हैड होगा, हैज होगा, हैव होगा, क्या होगा? Next question, I just heard about the accident blank space been working all night. मैंने अभी अभी एक्सीडेंट के बारे में सुना, मैं पूरी रात से क्या कर रहा था? काम कर रहा था। Next question, we were shocked to see her blank space been expecting her. हम उसे देखकर चौंक गए क्योंकि हम उसे एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे, मतलब हमें नहीं पता था कि वो आएगी, ऐसा नहीं लग रहा था। So we are, we have been expecting her, we had not या none of the above. I finally reached my mom blank space her all day. I had been calling, I have called, I called या none of the above. Finally मेरी मम्मी का नंबर लग गया, finally I reached my mom, मतलब मेरा फोन लग गया। I have been calling, I had been calling, I have called, क्या होगा सही ऑप्शन? नेक्स्ट क्वेश्चन, दूसरा क्विज भी हम साथ ही साथ खेल लेते हैं और फिर एक साथ हम ये दस क्वेश्चंस जो है वो फटाफट से रिवाइज कर लेंगे, ठीक है। चलो, ये अब मिक्स्ड क्वेश्चंस होंगे, किसी भी से हो सकते हैं। जैसे Alex did not blank space last weekend, did के साथ क्या लगती है? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ध्यान से लगा देना फटाफट से। वर्किंग, वर्कड, वर्क या नन ऑफ द अबव। आगे blank space Mike visit the grandmother last night. Mike, अब यहाँ पे क्वेश्चन मार्क वाला सेंटेंस है, क्या माइक ग्रैंड मदर से, दादी माँ से मिला था पिछली रात? Next question, I blank space about a yellow unicorn last night. मैं एक येलो यूनिकॉर्न के बारे में सोच रही थी पिछली रात। वर्ब की सेकंड फॉर्म आनी चाहिए या कौन सी आनी चाहिए? सेकंड आनी चाहिए। Anna blank space to class yesterday because she was at the hospital. Anna जो है कल क्लास नहीं आ पाया क्योंकि वो हॉस्पिटल में था। तो did not come, did not take, did not arrive या नन ऑफ द अबव।
Next, it was snowing last night, it blank space so cold. कल रात क्या हो रही थी? ओले गिर रहे थे। So I blank space so cold, it's blank space so cold. Touched, felt, happened या नन ऑफ द अबव। चलो तो फटाफट से भाग भाग के हम क्या करेंगे, अब हमारे क्वेश्चंस को देखेंगे। बहुत इजी क्वेश्चंस थे, आंसर गलत होने नहीं चाहिए। अगर इनके ही आंसर गलत कर रहे हो तो फिर क्लास वापस से देखो, ठीक है। जैसे our pool pump blank space running properly before the storm. हमारा जो पूल का पंप था वो क्या कर रहा था? सही काम कर रहा था। कब से पहले? तूफान से पहले। Had not been, had not being, had not have, गलत। हैड नॉट बीन, हमारा पूल पंप सही से काम नहीं कर रहा था तूफान से पहले से रहा था। Had not been. My sister's roommate was upset, मेरी जो बहन है उसकी रूममेट बहुत ज्यादा उदास थी। क्यों? She blank space been waiting for an hour, क्योंकि वो क्या कर रही थी? एक घंटे से वेट कर रही थी, से रही थी। हैड आएगा कि नहीं आएगा? Next question, I just heard about the accident, मैंने अभी अभी एक्सीडेंट के बारे में सुना। Blank space been working all night. Had the driver, had the driving, have the driver, none of the above. सवाल पूछ रहा है वो कि जो ड्राइवर है वो क्या कर रहा था, क्या वो पूरी रात काम कर रहा था? So obviously had the driver been working all night. Had के साथ क्या लिखेंगे हम? Had the driver been. So had been आ रहा है तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी लगा दिया ना। थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा बच्चे, बस थोड़ा सा ध्यान। We were shocked to see her, हम उसे देख के शॉक हो गए। Blank space been expecting her. We are, we have, we had not या नन ऑफ द अबव। अब चौंकेंगे कब? जब उसको एक्सपेक्ट नहीं कर रहे होंगे, तो नहीं वाला तो एक ही सेंटेंस है, we had not been expecting her, right. Next question, I finally reach my mom. Finally मैं अपनी मॉम तक पहुंच गया, मतलब कॉल मेरा लग गया। आई हैड बीन कॉलिंग, मैं क्या कर रहा था पूरे दिन से? सो से रहा था, सीधा सीधा ऑप्शन है आई हैड बीन कॉलिंग। चलो आगे, Alex did not blank space last weekend. Alex जो है did not blank space last weekend. Did के साथ क्या लगाओगे? वर्क की फर्स्ट फॉर्म, वर्ब की first form work. Alex did not work last weekend.
Blank space Mike visit his grandmother last night. Interrogative sentence है, तो पूछ रहा है कि क्या माइक अपनी दादी माँ से मिलने गया था पिछली रात। क्या जब भी हम पूछते हैं प्रेजेंट सिंपल टेंस में गया था, लिया था, did. I about a yellow unicorn last night. So obviously verb की सेकंड फॉर्म लगा दो। ड्रीम्ड, स्लेप्ट तो नहीं होगा, थिंक भी नहीं होगा क्योंकि वर्ब की सेकंड फॉर्म लगानी है, तो obviously option number A. Anna blank space to class yesterday because she was at the hospital. Anna जो है वो कल क्लास नहीं आया था क्योंकि वो हॉस्पिटल में था, तो ऑब्वियसली नहीं वाले सेंटेंसेस के लिए क्या लिखेंगे? Did not come, did not के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही लगी हुई है। Next, it was snowing last night. Last night क्या हो रही थी? स्नो गिर रही थी। इट कैसा लगा, पास्ट में कैसा लगा? Feel, felt, felt, option number B. और इस तरीके से हमारा ये जो आज का Mega Quiz था ये हो गया है खत्म। ठीक है, ये है बेटा आपकी तीनों क्लासेस, english grammar की, इंग्लिश मीडियम की क्लास, देन हिंदी मीडियम की and then board exam special. So ये तीनों क्लासेस आपकी होती हैं। ठीक है, ये मंडे वेडनेसडे फ्राइडे, ये मंगलवार गुरुवार शनिवार और ये Monday to Saturday. I hope mega quiz से आपने अपना स्कोर जो है वो डेफिनेटली इंक्रीज किया होगा। एंड अब हम मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट मास्टर क्लास में, दैट इज फ्यूचर टेंस के साथ, और ग्रामर तो आप पढ़ ही रहे हैं। ठीक है, सो इसी तरीके से जो अलग-अलग क्लासेस चल रही हैं सभी क्लासेस अटेंड कीजिए एंड पढ़ते रहिए, क्विज खेलते रहिए। और सेवेंथ और एट्थ बच्चों के लिए आज से लाइव क्लास शुरू हो गई है, सो चर्चा कर दीजिए इस बात की, सबको बता दीजिए। सो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।